स्वागत है आपका Today Current Affairs में शुरू करते हैं आज का प्रश्न फिल्म, कंतारा में अपने अभिने के लिए सत्तरवे राष्ट्रिय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेश्ट अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता सर्वे राष्ट्रिय फिल्म पुरस्कार में रिशब शेट्टी ने फिल्म कंतारा में अपनी भूमिका के लिए सर्वश्रेश्ट अभिनेता का पुरस्कार जीता जिसे संपूर्ण मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेश्ट लोग प्रिय फिल्म का पुरस्कार भी मिला दक्षिन कंणर के कालपनिक गाव में स्थापित कंतारा में शेट्टी का किरदार जो एक कंबाला चैंपियन का किरदार निभाता है जिसका एक इमानदार वन गेंज अधिकारी के साथ आमना सामना होता है अगला प्राश्न भारतियर पुरुष क्रिकेट टीम के नए गेंदबाजी कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया A. मोर्ने मौकल B. प्रविन कुमार C. डेल स्टें D. ग्रेकली A. मोर्ने मौकल Explanation South Africa के पूल तेज गेंदबाज मोर्ने मौकल को भारत की पुरुष क्रिकेट टीम का गेंदबाजy कोच नियुक्त किया गया है मौकल की नियुक्ती से भारतियर टीम के कोचिंग स्टाफ कून हो गया इसमें मुख्य कोच गौतम गंभीर के अलावा फील्डिंग कोच की दिली और सहायक कोच के रूप में रायन टेन देशेकाटे और अभिशेक नायर शामिल है अगला प्राश इसमें मनोज बाजपई और शर्मिला टेगोर की फिल्म गुल्मोहर को बेस्ट हिंदी फिल्म चुना गया है ये एक परिवार की कहानी है जिसमें उनके बीच के रिष्टों और भावनाओं को खुबसूरती से दिखाया गया है नेशनल फिल्म अवार्ड देश का सबसे प्रतिष्टित फिल्म पुरस्कार है इसकी शुरूआत 1954 में हुई थी नेशनल अवार्ड बिनको एक मैदल की तरह रजट कमल या स्वर्न कमल दिये जाते हैं इसके साथ साथ नकद पुरस्कार भी दिया जाता है अगला प्राशन भारत के नए केंड्रिय ग्रह सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है ए संजय वर्मा, बी गाजी कुमार, सी अनिल कुमार, दी गोविन्द मोहन, आंसर, दी गोविन्द मोहन एक्स्प्लिनेशन 14 अगस्त 2024 को सिक्किन कैडर के 1989 बैच के आएस अधिकारी गोविन्द मोहन को नए केंड्रिय ग्रह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया वहसम ने घले कैडर के 1984 बैच के आएस अधिकारी अजय कुमार भल्ला की जगह लेंगे जिनका कारेकल 22 अगस्त को समाप होने जा रहा है अगला प्राश किस राज्य सरकार ने मंदिरों, मतों और ट्रस्टों का पंजीकरन अनिवार्य कर दिया है बिहार सरकार ने मंदिरों, मतों और ट्रस्टों का पंजीकरन अनिवार्य कर दिया है बिहार सरकार ने राज्य के सभी जिलाधिकारियों को निर्देश दिया है कि वे सुनिश्चित करें की निकायों का पंजीकरन हो और उनकी अचल संपत्तियों का ब्योरा बिहार राज्य धार्मिक न्यास बोर्ड, BSBRT को तुरंद प्रस्तुत किया जाए BSBRT राज्य के विधी विभाग के अधीन कार्य करता है बिहार हिंदु धार्मिक ट्रस्ट अधिनियम 1950 के अनुसार सभी सार्वजनिक मंदिरों, मतों, धरमशालाओं और ट्रस्तों को BSBRT के साथ पंजी कृत होना चाहिए